करने वाले PM खास सुरच्छा मित्र योजना की विशे में जसा कि मैंने कर ले पिछले विडियो बनाया था तो मैंने उसके बादाया था इसके स्कीम के बारे बताया था कि PM खास और 6 मित्र योजन है क्या आज मैं लाइव रजिस्टेशन करके दिखाऊंगा आपको डिश्टल मित्र के लिए ट्रेंड मित्र के लिए और सवच्छता मित्र के लिए अगर आप फिर हैं अगर आप चाहते हैं कि मैं यह ट्रेंग शर् सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीजरू सब्सक्राइब कर लें साइशाद वेल आइकन पेस कर दें इससे मेरे आने वाले से यूडियो अपलग आतार देख सकें तो सबस्क्राइब मैं बात कर लेता हूं कि PM खास सुरच्छा मित्र योजन है क्या तो उसको डेटेल FSSI है ना Food Safety मित्र ठीक है तो वो क्या food business operators जो होते हैं जो foods related काम करते हैं जिसे दुकान रखते हैं कुछ भी करते हैं खाने पीने का काम होटल्स हो गए छोड़े दुकान्स हो गए तो उनमें क्या license बनवाना पड़ता तो उसका आप license बना सकते हैं उनका license बना पाएंगे औ योगिता इसकी में अउनलाइट मैंने डिटेल पूरा दिया गया है license बनाना रिन्यू करना उनका और भी को प्रॉलम शाती है उनको solve करना तो गवर्मेंट इसके दिए तीन लोगों को हायर कर रही है तीन करठा करी के पहला जो मैंने बताया डिश्टल मित्र और जो दूसर बणना चाहते है अगर आप अगर आप सवच्छता की लिए अपलाई करना चाहते है तो वह आने बता है थो अज तो हमकूरी तो आपको यह पर कोई ऐसा वर्क नहीं है, इसके लिए आपको ओनलाइन रजिश्टेशन करना होगा, तो ओनलाइन रजिश्टेशन करने के लिए सबसे पहले आपको बनाना होगा, इसके में एक ID and Password, ID and Password के लिए के Login डेटेल आपको भरनी होगी, तो इसके पर अपना E-mail ID एक, एक म भरनी होगी, तो चलो, मैं पहले सारा जो बेसिक डेटेल भर लेता हूँ, इसके बाद आपको आगे का प्रोसीजर में बताता हूँ, जैसे आपको यहाँ E-mail ID अपना और मॉइल नंबर डालेंगे, तो यहाँ Send option आएगा, Send OTP पर क्लिक कर देना होगा, OTP Send on your mobile होगे, आपक इसके बाद आपको FSM डेटेल भरनी होगी, तो FSM डेटेल में, Food Safety मित्र में, आपको सच्वेल है, First Name, Last Name, Gender तो First Name में अपना एंटर करता हूँ, Last Name, Gender आपको Selected करना है, Male है, Female है, Date of birth आपको देखिए, मन्त भरना है पहले, पहले मन्त भरना है, दोस्तों याद रखना, फिर Date भरनी है, फिर Year भरना है, ओके, इसके बाद एड्रेस आपको भर देना, आपको जो भी एड्रेस हो, इसके बाद अपना State चूज करना है, आप जिस भी स्टेट से बलॉंग करते हैं, सारे स्टेटों पर दोस्तों ये चल रहा है ज्यादा था, मैं हूँ उत्तर प्रदेश से, और इसके बाद अपने डिस्टिक के नेम शूज कर लेना है, जो भी डिस्टिक के नेम हो आपका, इसके शिटी, पिन कोड, doctrine हुआ, अधार नमबर आपए अब अब लेवल है तो डाले, अगर pen नमबर आपवर डाले ये में मेंर टे नहीं है, अब आपको आनाना नीचे qualification पर, तो qualification तर्म आ देकि해ömंग, क्या है, subject क्या कहते हैं college किया था यह रपाशिंग किया था पर्षेंटेज किया था तो आपको है qualification भर देनी है आपने बेस्ट किया है क्या किया जो भी किया हो qualification भर देना है maximum वाली भर देना है दोस्तों ठीक है अगर आपके पास कोई experience and training detail है तो आपको भरना है ठीक है अगर आपने कहीं PA training की है experience है तो भर देना है तो चलो मैं qualification अपना भर देता हूँ और experience and UBA भर देता हूँ है तो अपना आपके हाँ पर qualification suppose आपने बेस्टी या BA या आपने बीटे के कुछ भी किया है और आप maximum qualification है आप रपार रहे हैं आपने सब ग्रेजुएशन के लिए तो ग्रेजुएशन की डेटेल आप बहर सकते हैं आप चाहें high school अगर आपके ने कहीं experience किया है आपने किसी इंडेश्टी में वर्क ही किया है तो उस इंडेश्टी का नाम organization का नाम company का नाम day generation आपके काउंच पोश्ट थी आप manager थे sales manager थे workers थे क्या थे और किस date से किस date को किया यह करना है experience कितने महिने का आपको experience से वह भर देना है इसका अगर और भी multiples company में आपने काम किया तो add mode पर click करना है बात बाकि अगर आपको कुछ नहीं तो register yourself पर click कर देना है तो जैसे आप register yourself पर click करेंगे तो please select alternate alternate one अच्छा अब मैंने type select नहीं किया तो मैं type select कर लेता हूं तो आपको यहां पर fsm type में कोई एक select करने ना किसके लिए आप apply करना है डिश्टल मित के लिए ट्रेनर के लिए या हाईजिन मित के लिए इन में तीम में इसे एक apply करना है दोस्तों मैं पहले firefox पर apply कर रहा हूं तो वहां पर यह चेक बॉक्स नहीं दिख रहे थे जैसे मैंने chrome पर फिरसे form को apply किया तो दि क्लिक करने के register your shell पर क्लिक करना है तो जैसे आप register your shell पर क्लिक करेंगे तो देखिए your data saved successfully your application reference number this click here to login तो देखिए आपके पर message भी आ जाएगा और यह आप your reference number है यह आप कहीं नहीं note करके जरूर रख लें क्योंकि यह आपको आने वाले समय में काम देने वाला है तो चलो मै इसका screenshot ले लेता हूँ फिलाल आपके message भी आ जाएगा लिकन मैं इसको screenshot लेकर रख लेता हूँ कि आप click here to login पर click करना है जैसे आप click here पर login पर click करेंगे तो आपको यहाँ पर refresh यहाँ पर आपका username और password मांगेगा तो मैं अपना username और password डाल देता हूँ तो यहाँ पर आपका dashboard पर यहाँ पर open हो जाएगे दिश्टल मित के मैंने अपलाई किया था और यहाँ पर आप जैसे आते हैं तो देखें मेरा पूरे detail दिखाता है name और data birth, address, pin code, email, wall number और यहाँ पर अब यहाँ भी मेरा first application अप्लिकेशन अब ट्रेनिंग करनी होगी मुझको assessment देने होंगे और पर स्वच्छता के लिए भी दिखाता है तो मैंने जो apply गिया तो उसके लिए अप करनी होगी training जैसे आप यहाँ पर click करेंगे आप आपको यहाँ पर training complete होगी जैसे आप ट्रेनिंग पर click करेंगे तो आपका जो भी detail हो को यहाँ पर दिखाएगा आपको training कैसे करनी वो भी मैं उसके लिए अलग वीडियो बनावाँ कि वीडियो काफी लंबा हो रहा है अब दिखेंगे यहाँ पर training आपको दिखा रहा है for detail information regarding FSA Act rules please visit this आप यहाँ पढ़ सकते हैं सब्सक्राइल overview of FSAI आपको पढ़ना होगा filling up registration license under कैसे आप फिल करते हैं कैसे फिल करना होगा renewal कैसे करना होगा modification और यह सारी चीज़ कंप्लीट करने के बाद फिर आपका एक assessment होगा और यह पढ़ लेंगे जब सारी चीज़ आपको assessment मतलब आप अग्जाम भी होगा वो भी उसके लिए अलग-अलग मैं वीडियो बनाऊंगा शब के लिए अपलीज अपलोड फूटो एंड शायन विफोर अशायनमेंट तो सच पले अपलोड एंड फूटो आपको करने होगी इसलिए मैं आगे वाले समय में वीडियो बनाऊगा कैसे आपको ट्रेनिंग करनी है कैसे असेश्चमेंट देने है किसका कैसे सर्टिफिकेशन मिलेगा एंड आपका आइड पाश्वर्ड मिलने वाला है फूल डिटियल था अभी मैंने रजिश्टेशन का तो आप वीडियो को प्ली लीजे दोस्तों लाइक शेयर जरूर कर दें आ यहां पर तीन डिश्टल मित्र के लिए अपलाई किया है आप ट्रेनर के लिए अपलाई कर सकते हैं अलग अलग कैटेगरी है जो आप अपलाई कर पाएंगे ठीक है तो यह पूरा प्रोसेस था यह मैथर था कैसे अपलाई करना है और आप यहां पर नीचे जब आएंगे इना कियो अप्लोड rotor cestsगेचर है तो यहां पर अप्लोड कर देना और गू टू ट्रेंनिग पर क्लिक कर देना आप को ट्रेंग यहां आप March तो यह अगला पार्ट होगा महारा आज जो ट्रेनिंग का कैसे कंप्लीट करना है तो प्लीज दोसरे वीडियो को लाइक शेरी जरूट करते हैं अगर आप चैनल पर और हमारे चैनल को आपने अभी दग हेल भी हिंदी को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज यहां पर मैं गवर्मेंट से रिलेट कोई प्रोजेक्ट हो कोई भी जानकारी हो लागातार अपडेट करता रहता हूं आपके लिए बहुत ही बेनिफूट होता है थैंक्स वाचिंग